हाय गाइस, मैं सुचेता आज बनाने जा रही हूँ potatocauliflowerroast. तो उसके लिए मैंने ली है कॉलीफ्लावर, आलू जो काट के मैंने पानी में भिगो कर रखी हूँ ताकि वो कालापन ना हो जाए, अनियंस, जिंजर गार्लिक, दही, ग्रीन चिलीज एंड कोरिएंडर। मसाले में साबुत जीरा, गरम मसाला जो घर में बनाया हुआ है, चीनी, हींग। कढ़ाई गरम होने के बाद हम उसमें रिफाइंड ऑयल डाल देंगे। फिर तेल गरम होने के बाद हम कॉलीफ्लावर डाल के फ्राई करते रहेंगे और तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ा ब्राउनिश का कलर ना लग जाए, क्योंकि मैं रोस्ट बनाने जा रही हूँ तो थोड़ा ब्राउन होना ज़रूरी है, इसीलिए। कॉलीफ्लावर फ्राई करने के टाइम में अब ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा तेल डालकर फ्राई ना करने के लिए, क्योंकि जितना भी आप तेल डालोगे ना वो पूरा के पूरा एब्जॉर्ब कर लेगा, तो उससे बेहतर थोड़ा कम ही तेल डालकर इसे फ्राई करें। ये मैंने फुल फ्राई नहीं किया, हाफ फ्राई किया। अब हो गया ये फ्राई। बस अब हमें कढ़ाई में फिर से तेल डालकर, तेल गरम करके आलू को डालकर फ्राई करना पड़ेगा। सिमिलरली आलू को भी मैंने ब्राउन करके फ्राई किए हैं। और हमेशा मैं जब फ्राई करती हूँ या बॉईल करती हूँ, मैं सॉल्ट देकर ही करती हूँ, क्योंकि फ्राइंग टाइम में या बॉइलिंग टाइम में ये सॉल्ट पूरे के पूरे ब्लेंड हो जाता है वेजिटेबल्स के साथ। बस अब आलू तो फ्राई हो गया। अब फिर से तेल में दो चम्मच मैंने घी मिला लिया। फिर थोड़ा गरम करने के बाद मैंने हींग डाली और साबुत जीरा डाल दी। मसालों को थोड़ा भूनने के बाद मैंने अनियंस डाल दिया। मिक्सी में मैंने अनियंस को पूरे तरह पेस्ट नहीं किया, लेकिन सेमी पेस्ट या क्रश किया। अब देख सकते हो कि दरदरा दिख रहा है, ये पेस्ट भी नहीं हुआ और नॉर्मल जो कटा हुआ रहता है, काटी नहीं, बारीक काटी नहीं, फिर भी ये दोनों मिक्स करके रहा, क्योंकि थोड़ा पेस्ट भी होगा और थोड़ा दरदरा भी रहेगा, उसमें ग्रेवी अच्छा बनता है। हमेशा की तरह मैंने सॉल्ट डाल दिया फ्राई करने के टाइम में।
अब तेल दिख रहा है, अनियंस ऑलमोस्ट हाफ फ्राई हो गया है, तो अब हमें जिंजर गार्लिक पेस्ट डाल देकर फिर से सौटे करना पड़ेगा। ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, सिर्फ जो कच्चा जो स्मेल आता है गार्लिक का, उसको निकालने के लिए थोड़ा सा फ्राई करना पड़ेगा। बस ये हो गया है। अब हम कोरिएंडर चिली पेस्ट डाल के साथ में भूनेंगे। थोड़ी देर तक भूनने के बाद आलू को मिला के साथ में भूनने लगेंगे। थोड़ी देर भूनेंगे। आलू, कोरिएंडर, चिली, जिंजर, गार्लिक एक साथ मिलाकर सौते करेंगे। भूनने के टाइम में शुगर और सॉल्ट दोनों स्वाद अनुसार देकर साथ में मिलाकर थोड़ा भूनेंगे। इसके बाद इसमें फ्राइड कॉलीफ्लावर्स डालकर साथ में मिलाकर भूनेंगे। इसमें भुनाई थोड़ा ज़्यादा होगा, अभी पानी मत डालिएगा, क्योंकि ये जितना भी फ्राई करेंगे तो रोस्ट का जो टेस्ट होता है वो उसका जो स्मेल होता है ना, वो भूनने में ही आता है, रोस्टेड वाला स्मेल। भूनना पड़ेगा आपको लगभग पाँच से सात मिनट तक। उसके बाद दही मिला लेंगे और साथ में मिला लेंगे। थोड़ी देर तक भूनना पड़ेगा फिर से। फिर उसमें पीस छील कर रखे थे वो ग्रीन पीस डाल देंगे। फिर सब मिलाकर फिर से भूनने लगेंगे थोड़े देर तक। उसमें बाकी के चीनी और गरम मसाला पाउडर डाल के मिला लेंगे। क्योंकि ये सेवेंटी परसेंट पक चुका है भूनने के टाइम से ही, तो हमें थोड़ा सा पानी लेकर डालना है ताकि ये ज़्यादा पक ना जाए। बस ये हो गया है। थोड़ा सा ग्रेवी रखी हूँ मैंने और अब इसे बोल में सर्व करते हैं। माफ़ करिए, मेरी हिंदी भाषा में उतना क्लैरिटी नहीं है, तो मेरी बेटी कभी-कभी वॉइस ओवर दे देती है और मैं भी कभी-कभी दे देती हूँ ताकि मेरा भी प्रैक्टिस हो जाए। बस मेरा ये potatocauliflowerroast रेडी। ये recipe आप ज़रूर एक बार बनाना और कमेंट में बताना मुझे कैसे लगे आपको aloo gobhi roast. और मेरे इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करना और इसको शेयर भी करना। Thank you.